इसकी बड़ी खबर आ रही है वो आपको बता दे प्रदेश मिं आज भी भारी बारिश के चेतावनी जारी की गया है मौसम विभाग की तरफ से दसदिलों के लिए रेड ँर्ट जारी किया गया है मौसम विभाग ने ये अलर्ट जारी किया है कई लाकों में आपको बता दे कि भारी बारिश के बाद से जन जीवन अस्तिविस्त हो गया है तो प्रदेश में आज भी भारी बारिश के चेतावनी हैं दस जिलों के लिए रेड और और औरेंज अलर्ट जारी किया गया है कई लाकों में 150 से 200 mm तक बारिश होने की संभावना हैं कई शहर डूबे चार जलों के स्कूलों में छुटी जादा जानकारी के लिए रुख करेंगे प्रशान्त यादो समवादाता हमारे साथ इस वक्त फून लाइन पर जुड़ गए है प्रशान्त जरा बताएं मौसम को लिकर मौसम विभाग की तरब से जो रेड और और औरेंज अलर्ट जारी किया गया है लेकिन इस बीच तमाम ऐसे जिले हैं जहां पर अब भारी बारिश की वज़े से जन्जीवन अस्तवियस्त है तमाम मौते हो रहे हैं 26 मौते जो है इन दिनों देखने को मिली है फिलहाल क्या कुछ और जानकारी है जो बिल्कुल लेकिए जिस तरीके से देखने को मिला था बारा तारीक यानि कल का जो दिन था वो जैपूर के लिए कहे कि एक पूरा दिन बारिश का दौर रहा क्योंकि मौसम विवा की और से रेड अलट किया हुआ था मगर अब आथ की अगर मैं बात करूँ तो मौसम विवा की और से जैपूर और टॉग को जो है औरेंज अलट किया गया है जिसमें ये सम्मावना जता ही गई है कि जैपूर टॉग और कुछ अन्य जिलों में कुछ इस्तानों पर रुक रुक के हलकी बारिश और कई इस्तानों पर बारी वर्शा होने की प्रबल सम्मावना बताई है जो उसे दिखाई हैं हमारे दर्शकों को दिखाई कि किस तरीके से पानी लबा लब पूरा भरा था जो जैपूर है वो जलपूर बन चुका था मगर अब जो है वकल पूरी राजदानी जैपुर में बारिष देखने को मिली मगर अभी के लिए मौसमाला की सुहावना है जो उमस्वड़ी गर्मी थी उससे लोगों को राहत मिल चुकी है मगर अभी बारिष है वो राजदानी जैपुर में रोकी हुई है अब भी बारिश नहीं देखने को मिल रही कहें कि देर राज यानि तीन से चार बज़े तक या पाच बज़े तक बारिश का दौर जारी था मगर अब भी जो है राज़तानी जैपूर में बारिश रुकी हुई है जी चले तमाम जानकारी के लिए धन्यवाद आपका और अपनी नज़र बना कर रखेगा तमाम अबडेट आपसे लेते रहेंगे फिलहाल आपको बता दे कि राज़स्थान में भारी बारिश जो है वो लगातार अगले दो दिन तक जारी रहेगी राज्जे के पांच जीलो में भारी बारिश का रैड अलड जारी हुआ है वहीं पांच जीलो में जो है औरेंज अलड जारी किया गया है तो कई authorization में 150 से 200 mm तक बारिश होने की संभाव नाँ है इसके अलावा नौ जीलो में यलो अलड जारी किया गया है मौसम विभाग के स्ट्रेताउनी को देखते वे प्रशासन ने आज जैपूर करॉली दौसा टॉंक के स्कूलों में छुट्टी खोशित कर दी है मौसम की खराबी को लेकर करॉली जिले के करनपूर थाना इलाके में अमरापुर के मवाई नाले में सोमवार को तीन युवक बह गए एक युवक ने तैर कर जान बचाए जबकि दोनों युवकों का अभी तक कुछ पता नहीं चल सका तीनों युवक एक साथ हाथ पकड़ कर नाला पार कर रहे थी इस दोरान तेज बहाव में बह गए भारी बारिश के कारण राजस्थान में दो दिन में 26 से जादा मौते जो हैं अब तक हो चुकी हैं ये एक गंभीर और चिंतनिये हैं चुकी बीते दो दिन में 26 से जादा मौते हो चुकी हैं तो भारी बारिश के कारण दो दिन में 26 से जादा मौते हुई हैं और इन सब के बीच अभी अगले दो दिन तक भारी बारिश की संभावना हैं चुकी मозмow वभाग ने पांच जिलो में औरेज जो अलर्ट और पांच जीलो में रेड अलर्ट जारी किया है कुछ जिलों में चुट्टियां कर दी गई है स्कूली बच्चों की चुकि मौसम खराबी की वज़े से चुट्टी का ऐलान किया गया प्रशासन नियाज जैपुर करॉली दौसा टूंग के स्कूलों में चुट्टी घुचिती है और चुली आगे बढ़ते वे एक और बड़ी खबर का रुख करेंगे इस वक्त की जो बड़ी खबर आ रही है